वश्कार दोस्तों दोस्तों कैसे हो दोस्तों मैं आज जो आपको एक सची घठना बताने वाला हूँ ये घठना इतनी खतरनाक और इतनी भ्यानक है तो कमजोर दिल वाले जो हैं इस घठना को ना सुने और ना ही बच्चे इस कहानी को सुने दोस्तों ये जो घटना है ये हिमाचर की ही है और होता क्या है कि एक अदमी ससुराल गया होता है ससुराल में शादी थी और वो शादी से होकर क्या आता है कि बहां शादी निपटा कर आता है तो शादी निपटाता है शादी निपटाने के बाद क्या होता है कि वो फिर शाओं को घर को निकलता है लेट हो जाता है और घर को आ जाता है घर को आने से क्याता है कि रास्ते में जो उसका घर ता वहां से पांच किलिमेटर दोर पड़ता था उसको सुनसान जगह से निकलना पड़ता था, तो हुआ क्या कि अब बहां से उसको सारा रास्ता पैदलता है करना था, तो दोस्तों जंगल था तो डरता नहीं था हो, तो उसने क्या कि कि बहां से चला हो, और जैसे ही चला तो एक किलमेटर दूर चला था, एक किलमेटर दूर के बाद क्या होता है कि कुछ नाले थे वहाँ पर जहां पर पानी वगएरा था और आगे पिछे शमशान थे शमशान घाट और शमशान घाट के उपर क्या था कि अब उसको जो रास्ता था उसको बहीं से निकलना था गोजरना था अब क्या होता है कि जैसे वह शमशान घाट के जैसे उस नाले में पहुंचता है तो वह क्या देखता है कि जो रास्ता था रास्ता भी इसको बहीं से जाना था जहां से शमशान घाट जा रहा था तो बहापर देखता है कि बहापर बारात आ रही है, खोब लोग जा रहे हैं और खोब बाज़े बज़ रहे हैं, सब भी नाच रहे हैं, तो अब वो भी उनके बीच में मिल गया है। तो वो प्याद जान तो गया था कि ये जो बारात है बूतों की बारात हैं, तो मगर सभी इनसान ही लग रहे थे, उसको जैसे वो देख रहा था वैसं है, सब कुछ था तो होता है कि अब भो भी उनके साथ क्यूंकि रास्ता वो इसा जहां से अब वो बरात जा रही थी जाना उसको उदर से ही था और वो उदर से ही निकलता है बरात के साथ ही मिल जाता है होता है कि दोस्तों की आदे रास्ते में जाकर बरात वो रुक जाती है में इसका बहां पर खाने पीने का प्रवंद होता है तो बहां पर जो और भूत थे वह । सारे बैट जाते हैं तो साथमार आदमी बैट जाता है तो होता है कि दोस्तों कि जब वो खाना प्रॉष्टे हैं तो खाना तो देखने में अच्छा लगता था कि बहुत अच्छा है बहुत बढ़ी आए अच्छा टेस्ट है तो अब क्या होता है कि बहुत सारे अब उसको भी खाना प्रॉष्ट देते हैं और खाना प्रॉष्टे उसको तो पता कहता भूत है तो अब क्या हुआ कि जैसे ही वो बारात उठी वहाँ से वो फिर वहाँ से सीथा अपने घर चलाया तो दोस्तों ये काफी समय पहले एक आदरी के साथ ही माचल महुँदा तो वो बारात में चला गया था भूत तो वहाँ पर वो बारात के साथ गया भी बैठा भी तो उसने देखा कि जो बारात जैसे हमारी बारात ने जाती है ऐसे ही उनकी बारात जाती है खूब आजे होते हैं खूब नगाले होते हैं काभी भूत परित होते हैं तो दोस्तो वह बरात से क्योंकि वह डरता नहीं था अगर वह डर जाता तो मर जाता दोस्तो हमेशा इस चीज का ध्यान रखने कि जब आप कहीं चंगल में केले जा रहे हैं अगर आप डरते हैं तो आपको डर बहुत ज़्याद लगे मालो की के बर कि ऑता है कि रात का टाइम और रात कर बारा हुआ को अस अब संसान जगह है भाँ मालों की कोई आदमी जा रहे हैं आपके आगे तो आदमी के ऑता है कि आदमी आदमी से डर जैते हैं अगर आप डरते नहीं हो आप तो सीधे निकल जाओगे दोस्तों समझे ने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब मान लो कि किसी इस इंसान जगा पर आपको कोई आदमी मिलता है और अवरत मिलती है सबसे पहले तो आपने ये नोट रखना है कि उसके परशाई दिखनी है उस भूत की परशाई है कि नहीं है और दोस्तों अगर वो परशाई नहीं है तो समझे लो वो भूत है और अगर परशाई है परशाई आपको दिखाई दिये तो वो आदमी है सब सिर्फ आपने ये चीज नोट करनी है और कुछ भी आपको नोट करने की जोड़ते हैं अगर मालो की उभूत है और परशाई नहीं वो आपके आगे जा रहे हैं तो आपने कुछ नहीं कहना है ना करना है आपने सीधा अपने रास्ते में चल जाना है उसको कुछ नहीं कहना है और अगर वो आपसे कुछ मांगता है ये कहता है तो आपने नाउस के साथ बोलना है चुक चाब नहीं करना है अगर बोलता है इशारे में समझा तो ठीक है वो आपको तंग नहीं करेगा अगर तंग करता है तो वह एक पंच आधमी पंच पूत होता है और भूत एक हवा होती हो आधमी के अंदर पंच टत्तः होते हैं अगनी, मिट्ती, बायू, अकाश, जल यह आधमी के अंदर है उसके अंदर कैसे वह बायू है बायू हमारे अपने लिए श्री ढूंडती है अगर आपके आपने देखा कि बहुत जैसे दिखाते हैं मोवीज में दिखाते हैं वह किसी भी दिवार को क्रॉस कर लेता है तो वह हवा है हवा कहीं से भी निकल सकती है दोस्तो जो आज मैंने कहानी बताई अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी है तो प्लीस वीडियो को लाइक करना शेयर करना और चैनल को जो सब्सक्राइब करना जैहिन जैवारत